हेलो फ्रेंड्स यह एक छोटा सर वीडियो है रिगार्डिंग वाइलिंग सम इंपोर्टेंट पॉइंट सेनियर मोटर साइकल हम लोग हर एक सर्विसिंग के बाद यह छोटा-छोटा पॉइंट हम लोग यह तो भूल जाते नहीं तो करते ही नहीं है जहां पर वाइलिंग कर बहुत ज़रूरी है यह कुछ पॉइंट है जहां पर आप अगर करते हैं मतलब है जो इंजीन जो आप फेक देते हैं उसको मत फेकिए उसका पर रखिए अपने पास ठीक है और कंटेनर है एक छोटा सा मिलता है मार्केट में आपको दिखा दूँगा आप वह वहां पर स्मूथ चलती है लेकिन यह जो पॉइंट से आप यहां पर लिंग करने के बाद आप फिल करोगे कि बाइक और भी बेटर और बहुत स्मूथ चल रही है दिखाने के बाद आपको लगेगा कि यार यार इससे क्या फरक परने वाला लेकिन आप एक बाद करके देखो आपको यहां अधर में चैनर पां चैनर बार्पां को요 लेकिन पांट करना पड़ता है और चैन्स अब्हें भूर्क नbstौ में यह जो शौपकेंग चैनर जाएं जरा पांटाहेर B उनको आप बोलिए कि front pocket का जो shaft है वहाँ पर grazing जरूर करने के लिए मेरे एक वीडियो है मैं वहाँ पर करके दिखाया हूँ मैं लिंक आपको दे दूँगा आप वहाँ पर देख लीजिए कैसे करना पड़ता है दूसरा है कि जितना भी moving parts है अपका bike में वील चोड़के ठीक है है हाँ वील चोड़के विल में आप प्रोलियंग मत कर दीजिए जो गड़बड हो जाएगा यहाँ पर वारें किजिये जो आपका में स्टैंड है मेंस्टैंड जहां में अंदर से मूव हो रहा है वहाँ पर कीजिए साइट स्टैंड यहाँ पर कीजिए ठीक है फिर आपका आगया यहाँ पर कि सिमिलेल्ली दूसरे साइड में भी अब ब्रेक के यहाँ पर जो मूव हो रहा है स्टैंड की साइड में भी ज्रेंटिंग पार्ट में यहाँ पर किक के यहाँ ठीक है प्लस्ट जो मूव हो रहा है लिवर प्लेट को जो मूव कर रहा है यहाँ ठीक है पीड आगया आपका उल्सटिंग आपके itelलच आपके ड जो हमाते हैं इसको अंदर की कीरिवर एपक्रकरन करते जो लॉक होता है वहाँ पर भी आप दे सकता है यह कुछ पॉइंट है आप इसको मिंटेन कीजिए ठीक उसके बाद आप बाइक को चला के दिखिए बाइक में आपको और डिफ्रेंस फील होगा आपको लगाया कि और बहतरी इन चल रही है आपको यह सुनके तो राजी बला है कि यह सब पॉइंट से बाइक का प्रफरेंस या चलाना का फील में कैसे डिफ्रेंस आ सकता है लेकिन हर्ज क्या अब करके एक बाद देखो फिर कमेंट में जबरू देना ओके थैंक्स गाइस थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो